आपने इस तरह के metallic wax तो बहुत सारे crafter को यूज़ करते हुए देखा होगा इसका यूज़ हम किसी भी mosaic art, lip pen art या फिर stencil work paste का यूज़ करते हैं जिसे कि जो हमारा उबरा हुआ पार्ट होता है वो थोड़ा और भी जदा highlight हो जाता है वैसे तो ये market में easily available होते हैं बट मैंने सोचा कि आज इसे घर पर ही बनाते हैं और वो भी budget friendly तो आज की इस वीडियो में हम बनाने जा रहे हैं golden metallic wax जिसको बनाना बहुत ही ज़दा आसान है तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं तो उसके लिए मुझे जरुत होगी यहां पर बीज wax की अब आप सोच रहे होंगे कि यह बीज wax क्या होती है तो जो हमारी honey भी होती है उससे जो wax निकलता है यही बीज wax होती है और इसका यूज हम lip gloss वगरा बनाने में करते हैं और easily आपको किसी भी online store पर मिल जाती है इसके बाद मैंने यहां पर एक golden shimmer का यूज किया है यह powder form में होना चाहिए और मैं यहां पर golden color यूज कर रही हूँ तो basically यह face पर लगाने का है पर मेरे पास कुछ और golden powder form में नहीं था तो मैं इसी का यूज करूँगी इसके अलावा अगर आपके पास ऐसा कुछ shimmer नहीं है तो आप यहां पर eyeshadow का भी use कर सकते हैं और आप देखी सकते हैं कि eyeshadow palette में कितने सारे color होते हैं तो आपको जिस भी color का wax यहां पर बनाना है आप वो color यहां से ले सकते हैं यहां पर use करेंगे हम एक body lotion का और coconut oil और एक stick लेंगे हम जिसे की mix करने में असानी हो तो यह हमने यहां wax को निकाल लिया है क्योंकि हमें बहुत थोड़ी से quantity में चाहिए होगा और यहां पर इसको मैंने flame पे melt कर लिया है अब हमने जो body lotion लिया था उसकी थोड़ी से quantity हमें ल यहां पर थोड़ा से coconut oil डालके mix कर देंगे तो वो clip मेरी मिस हो गई तो आप यहां पर जरूर से coconut oil add कर दीजिए और इसके बाद मैंने यहां पर glitter लिया है और glitter को हम अच्छे से इसमें mix कर लेंगे आज कर विंटर से इतनी जादा हो रही है ना और जब कभी भी हमें कोई ऐसा वीडियो शूट करना रहता है जिसमें wax बगरा melt करनी होती है तो उसमें बड़ी problem हो जाती है इतनी जल्दी जल्दी यह wax freeze हो जाता है कि बार बार इसको melt करना होता है तो मुझे भी इस वीडियो चीजों को अच्छे से mix कर लिया है और थोड़ा सा glitter मैंने और add किया था जिसे की थोड़ी सी shine और आ जाए अब हम इसे किसी भी खाली container में भर लेंगे और थोड़ी देर के लिए rest पर रख देंगे जिसे की जो मरा wax है ना वो थोड़ा सा set हो जाए तो देखिए काफी का दिख रहा है और काफी ज़्यादा सुंदर ये मुझे लग रहा है और अब हम इसे try करेंगे एक शादी के card पे तो यहां पे शादी का जो card है ना वो कुछ उबरा हुआ है तो मैं वही use कर रही हूँ तो यहां पे हलके हातों से अपनी finger पे इसको rub करना है और जो भी हमार प्रोजेक्ट है उस पे हम अलके हातों से apply कर देंगे तो इस तरह से अगर आपका कोई लिपन आर्ट है मोजैक आर्ट है या फिर कोई stencil आर्ट है तो आप उस पर भी इसको use कर सकते हैं और यकिन मानिए इसको use करने में इतना मज़ा रहा है इतना ज़्यादा satisfying process है यह बस हम मैं हलके हाथ से creamy texture को rub करना है और अपना जो project है उस पर हलके हलके fingers की help से हमें से लगाते जाएंगे और काफी ज़्यादा अच्छा यह final outcome देने वाला है अब इसका जो texture है आप हैंड पर भी देख लीजे कितना अच्छा इसका pigment आ रहा है तो obviously हमारा जो product है बहुत ही ज़्य DIY को जरूर से try करना और अब देख लेते हैं इसका final result तो यहां पर मैंने जो card पर इसको rub किया था उससे देखो कितनी अच्छी detailing इसमें add हो गई है और जो हमारा उबना हुआ पार्ट था वो कितने अच्छे से highlight हो गया है और काफी ज़्यादा फूसूरत भी यह लग रहा है card पे जो final outcome है वो कैसा आया है वो भी मैं आपके साथ share कर रही हूँ लेकिन अगर उससे पहले आपने में चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से जाके चैनल को subscribe कर दीजिए, bell icon को press कर दीजिए, जिससे आने वाले time में new videos की notification आपको मिलते रहेंगे और हाँ अगर वीडियो थोड़ा से भी पसंद आया है तो वीडियो को जरूर से like कर दीजिए, दोस्तों के साथ share कीजिए, जिससे कि वो भी इस तरह के DIY ट्राइ कर सके हैं तो मिलते हैं, ऐसे ही किसी नए और interesting वीडियो के साथ, बाबाई